देखिए बिल्कुल मैं timarpur सीट का मैं आपको बताता हूं, तिमार timarpur सीट पर आप बताइए जरा कि timarpur सीट पर क्या हमारे पास अपडेट है latest. देखिए timarpur सीट पर अगर आप देखें, मैं आपको यहाँ पर लिस्ट एक बार मैं कैमरामैन से कहूंगा कि वो यहाँ पर दिखाएं हमारे पास किस तरीके से यहाँ पर अपडेट आते हैं। और तिमा, timarpur से हमारे पास काफ़ी देर से अपडेट नहीं आया और जो लास्ट अपडेट आया था उसमें BJP आगे चल रही है। किशोर, timarpur सीट से BJP आगे चल रही है अभी तक। जो पहला अपडेट आया था उसके बाद ईवीएम राउंड का कोई अपडेट नहीं आया अभी तक।
तो ईवीएम राउंड से होगी उम्मीद Dilip Pandey को। timarpur सीट में Dilip Pandey पीछे चल रहे हैं। बड़े चेहरों में मुकेश शर्मा congress के जो हैं वो पीछे चल रहे हैं। आ, आ, सोमनाथ भारती aam aadmi party के मालवीय नगर से आगे चल रहे हैं। गोकलपुर सीट से आम गोकुल गोकलपुर सीट से aam aadmi party के सुरेंद्र कुमार आगे चल रहे हैं। मुस्तफाबाद जो सीट पिछली बार BJP को थी वो aam aadmi party वहां पर आगे चल रही है। चौवन में उनतालीस सीटों पर aam aadmi party आगे है। करावल नगर में मोहन सिंह आगे चल रहे हैं BJP के, aam aadmi party वहां पीछे चल रही है। पूर्वी दिल्ली की दस सीटों में सात पर aam aadmi party है, तीन पर BJP है। नई दिल्ली की आठ सीटों के रुझान आए हैं, सात पर आम आदमी पार्टी है, एक पर BJP है।
किशोर किशोर
दिल्ली कैंट में दिल्ली कैंट में रुझान पलट गया, दिल्ली कैंट में aam aadmi party आगे हो गई है।
किशोर एक और अपडेट जो हमारे
अनुराग
देखिए दिल्ली कैंट में aam aadmi party आगे हो गई। साथ ही एक और जो हमारे पास रुझान आ रहा है, ईवीएम फर्स्ट राउंड है ये, उत्तम नगर से aam aadmi party आगे चल रही है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि उत्तम नगर से फर्स्ट राउंड में काफी मार्जिन से aam aadmi party आगे है। वो इसलिए कि congress के जो उम्मीदवार हैं वहां पर मुकेश शर्मा, उन्होंने डिक्लेयर कर दिया है, अपनी हार मान ली है। उन्होंने सोशल मीडिया पर अभी अभी डाला है, मैं यहां पर वो भी देख रहा हूं, साथ साथ पोस्ट फॉलो हो रहे हैं कि उन्होंने कहा है कि मैं हार स्वीकार करता हूं। तो ये समझ सकते हैं कि congress को वहां पर मिनिमल वोट मिला है या नहीं के बराबर वोट फर्स्ट राउंड में मिला है, और उसके तुरंत बाद सोशल मीडिया पर डिक्लेयर कर दिया मुकेश शर्मा ने।
या तो congress का डिक्लेयर करना कि वो हार गई है वो बड़ी बात नहीं है, क्योंकि congress को तो हर सीट पे दिख ही रहा है कि वो कितना पीछे चल रही है।
विकासपुरी सीट से
जो झाड़ू लग रहा था congress के कैंपेन पे भी झाड़ू फिरा हुआ था।
जी, congress के कैंपेन पे झाड़ू फिरना BJP को नुकसान देगा अमिताभ?
बिल्कुल, क्योंकि जिस तरह से congress सीए को सपोर्ट कर रही थी, अल्पसंख्यक वोट बढ़ जाता, congress का एक कमिटेड वोट बैंक है चार पांच दस परसेंट जो भी, वो बढ़ जाता। congress साइलेंटली एकदम
यहां यहां देखिए BJP जो 16 तक पहुंची थी वो भी 15 पर ही अटकी हुई है।
चुपचाप
किशोर
सत्तावन में सत्तावन में बयालीस पर aam aadmi party है।
चुपचाप झाड़ू छाप कर दिया।
किशोर महत्वपूर्ण जानकारी मैं एक दे दूं आपको, महत्वपूर्ण जानकारी दे दूं, और जो फायदा भी है हमारे इस सेटअप का, तकनीकी कारणों की वजह से नॉर्थ दिल्ली के आदर्श नगर, शकूर बस्ती, मॉडल टाउन की काउंटिंग फिलहाल रुक गई है, रुकी हुई है।
जी अनुराग
वहां पर ईवीएम में कुछ दिक्कत है काउंटिंग में, तकनीकी कारणों की वजह से काउंटिंग फिलहाल वहां पर रुकी हुई है।
जी हां, लेकिन सत्तावन सीटों के
शकूर बस्ती में आपको बता दूं महत्वपूर्ण सीट है, सत्येंद्र जैन की सीट है वो शकूर बस्ती।
जी हां, शकूर बस्ती सत्येंद्र जैन स्वास्थ्य मंत्री दिल्ली सरकार में, उनकी सीट पर काउंटिंग रुकी हुई है और aam aadmi party बयालीस सीटों पर आगे चल रही है, BJP पंद्रह पर अटकी हुई है। नीति जी कुछ बोलिए, आप बोलती हैं तो थोड़ी सीटें बढ़ती हैं BJP की, आप ही से उम्मीद बची है अब।
देखिए, मैं अभी यही कहूँगी, अभी काउंटिंग हो जाने दीजिए। इस इस जो भी ट्रेंड्स आ रहे हैं, हम लोगों को लगता है कि आगे सुधरेंगे। अभी तो फर्स्ट राउंड भी पूरा नहीं हुआ है, आधे से ज़्यादा सीट्स पर ईवीएम्स खुले भी नहीं हैं, तो थोड़ा पेशेंस के साथ हमको भी चलना पड़ेगा। और हम लोग अभी भी उम्मीद बनाए हुए हैं कि BJP एक अच्छा मैंडेट लेकर आएगी। हम लोगों का कैंपेन और जिस तरीके से हम लोगों ने ज़मीन पर जाकर।
लेकिन लेकिन आपके बोलते ही एक सीट और बढ़ गई आम आदमी पार्टी की। आपके बोलते ही आम आदमी पार्टी की एक सीट और बढ़ गई, तैतालीस पर आम आदमी पार्टी।
किशोर, कस्तूरबा नगर से ये लास्ट ट्रेंड हमारे पास आया है।
जी अनुराग बताइए।
कस्तूरबा नगर से ये लास्ट ट्रेंड हमारे पास आया है। साउथ ईस्ट दिल्ली डिस्ट्रिक्ट में कस्तूरबा नगर आम आदमी पार्टी के मदन लाल आगे चल रहे हैं और शहादरा के रोहतास नगर से सरिता सिंह अभी भी आगे चल रही हैं। फर्स्ट राउंड का भी वहां पर आ गया है रुझान।
जी हाँ, तो अट्ठावन सीटों का अभी तक रुझान, तैतालीस सीटों पर आम आदमी पार्टी आगे, BJP पंद्रह पर आगे। BJP का कांटा जो है पंद्रह पर अटका हुआ है अमिताभ, काफी देर से पंद्रह से आगे नहीं बढ़ रहा है, तैतालीस तक पहुंच गई है आम आदमी पार्टी। आपको याद होगा पंद्रह पर BJP का कांटा था, तीस के आसपास आम आदमी पार्टी का था, लेकिन वो तीस से बढ़कर तैतालीस हो गया है, लेकिन BJP का कांटा पंद्रह पर ही अटका हुआ है अभी तक, पंद्रह पर अटका हुआ है। जैसे ही ईवीएम की काउंटिंग हो रही है तो ज्यादा आम आदमी पार्टी को फायदा हो रहा है। अमिताभ,
बिल्कुल ईवीएम बढ़ रहा है, काउंटिंग में फायदा हो रहा है। वही मैंने पोस्टल बैलेट वाली चर्चा की थी किशोर, आगे बढ़ो, ईवीएम में हो सकता है कि लोकल इश्यूज हो कई इलाकों में, लेकिन धीरे धीरे ट्रेंड आने दीजिए।
धीरे धीरे ट्रेंड आ रहा है, अट्ठावन सीटों के रुझान आ चुके हैं, तैतालीस पर आम आदमी पार्टी आगे, पंद्रह पर BJP आगे। तुगलकाबाद में सही राम आम आदमी पार्टी के आगे चल रहे हैं।
किशोर
अनुराग बताइए।
किशोर एक और महत्वपूर्ण जानकारी हम अपने दर्शकों के लिए दे दें, जहां से रुझान अभी तक नहीं आ रहा है वो कॉन्स्टिट्यूएंसीज अगर आप देखें तो ग्रेटर कैलाश, मेहरौली, छतरपुर, देवली, अंबेडकर नगर, बादली, मुंडका, किराड़ी और राजौरी गार्डन, तिलक नगर और विकासपुरी, ये वो 12 कॉन्स्टिट्यूएंसी हैं जहां से अभी रुझान नहीं आ रहा है। अट्ठावन सीटों के रुझान आप देख रहे हैं और 12 कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है जहां से रुझान नहीं आया वो हम आपको बता रहे हैं।
तो ये बारह कौन।